आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप फ़ोनपे, पेटीएम या फिर गूगल पे जैसी किसी भी एप्लीकेशन में अपनी कोई बैंक की डिटेल्स डाल रहे हैं या फिर अपने एटीएम कार्ड की डिटेल्स डाल रहे हैं और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है last six digits of your card number, तो यहाँ पर आपको क्या डालना है, क्या फिल करना है, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर आपको डालनी है अपने एटीएम कार्ड की डिटेल्स। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, इसके लिए चाहिए आपको अपना एटीएम कार्ड। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास है पंजाब नेशनल का एक डेबिट कार्ड। यहाँ पर हमें इसकी डिटेल्स डालनी है यहाँ पर। तो जैसा कि आप इस कार्ड में देख रहे हैं, हर कार्ड में यहाँ पर आपको 16 डिजिट मिलते हैं, यानी कि 16 नंबर मिलते हैं। हमारे पास एक और कार्ड है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास दूसरे बैंक का एक और डेबिट कार्ड है। इसमें भी आप देख सकते हैं आपको 16 डिजिट दिख रहे हैं, यानी कि ये होते हैं इसके कार्ड नंबर जो कि 16 डिजिट दे रखे हैं हर कार्ड में। तो यहाँ पर ये एक इनवैलिड कार्ड है, आपको अपना एटीएम कार्ड लेना है और उसमें जो नंबर आपको मिलते हैं 16 नंबर, उसके आखिरी के जो 6 नंबर है, जैसे कि इस कार्ड में है double four three four seven five और हमारे इस वाले कार्ड में दे रखे हैं zero five three seven two four. तो यहाँ पर आपको अपने कार्ड की डिटेल्स देखनी है, यानी कि आप अपने कार्ड का नंबर देख लीजिए और उसमें जो आखिरी के छः अंक यानी कि छः डिजिट हैं वो यहाँ पर आपको इस तरह से डाल देनी है। तो यहाँ पर हम अपने इस कार्ड की डिटेल्स डाल देते हैं, जैसे कि हमें यहाँ पर एंटर करना है double four three four seven five. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने इसे एंटर कर दिया है double four three four seven five. इसी तरह से आप अपने कार्ड में देख लीजिए जो भी आखिरी के छः नंबर हैं वो यहाँ पर आप डाल दीजिए। और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा वैलिड अप टू, यानी कि एम एम वाई वाई। यहाँ पर आपको अपने कार्ड की एक्सपायरी डेट जो होती है ये वाली वैलिड अप टू वाली यहाँ पर आपको एंटर कर देनी है। तो जैसे कि हमें यहाँ पर एम एम वाई वाई में डालना है ग्यारह पच्चीस और अगर आपको सी वी वी का एक ऑप्शन मिलता है यानी कि सी वी वी डालना है तो आप अपने कार्ड के बैक साइड अगर देख सकते हैं, यानी कि पीछे की तरफ आपको तीन डिजिट शो हो जाएंगे, वो यहाँ पर आप अपने सी वी वी में डाल सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।